हेलो स्टूडेंट, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel mindsoftechno में। स्टूडेंट, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं जून 2022 के टर्म एंड एग्जाम के विषय में। देखिए, बहुत सारे स्टूडेंट इस बात को लेकर कंफ्यूज हैं कि जून 2022 के टर्म एंड एग्जाम होंगे भी या नहीं, क्या प्रमोशन मिलेगा या एग्जाम पोस्टपोन होंगे, एग्जामिनेशन फॉर्म अभी तक इग्नू ने रिलीज़ क्यों नहीं किया है और एग्जाम फॉर्म कब आ सकता है अगर जून 2022 के टर्म एंड एग्जाम होंगे, एग्जाम किन के होने वाले हैं, ये सारे ही पॉइंट और प्रमोशन क्या इस बार फिर से मिलेगा, एग्जामिनेशन क्या ऑनलाइन होंगे ऑफलाइन होंगे, इन सभी विषयों पर आज की इस वीडियो में क्लियर कट इन्फॉर्मेशन देने वाला हूँ। वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत करना, वीडियो कंप्लीट एंड ध्यान से जरूर देख लेना। साथ ही इस वीडियो को लाइक एंड शेयर कर देना और हाँ, चैनल पर नए हो तो चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कर लो, साथ ही बेल आइकन दबा लो ताकि लेटेस्ट वीडियो की अपडेट आपको मिलती रहे। आइए स्टूडेंट, अब पॉइंट टू पॉइंट बात करते हैं जून 2022 के टर्म एंड एग्जाम के पॉइंट व्यू से। देखिए, जैसा कि कन्फ्यूज़न चली आ रही है, उसका रीज़न एक ये भी देखने को मिला जो हाल ही में इग्नू ने एक नोटिस जारी किया है, जो कि आप सभी को मैंने प्रीवियस वीडियो में क्लियर आउट किया था। उस नोटिस के विषय में, जो कि नोटिस ये था, notification for exemption from appearing in term end examination related to online programme. अब जब एग्जाम्पशन वाला ये नोटिस आया तो बहुत सारे स्टूडेंट कंफ्यूज हो गए कि जून 2022 के टर्म एंड एग्जाम में क्या प्रमोशन मिल रहा है। बेसिकली इग्नू ने बहुत ही, जैसे कि आपको पता है कि इग्नू के काम हमेशा टाइम पर होते हैं और टाइम से बहुत ज़्यादा ही पहले हो रहे हैं। देखिए, जून 2021 के टर्म एंड एग्जाम के लिए अब जाके इग्नू ने फॉर्म रिलीज़ किया है जो एग्जाम्पशन वाला था। अब ये नोटिस आया है जिसके तहत जो ऑनलाइन प्रोग्राम के स्टूडेंट थे, चाहे बैचलर डिग्री के हों या फिर मास्टर डिग्री के, उनको एग्जाम्पशन दिया गया जून 2021 के टर्म एंड एग्जाम के लिए। जब हम वेट कर रहे हैं जून 2022 के टर्म एंड एग्जाम का, तब जून 2021 के टर्म एंड एग्जाम के लिए प्रमोशन वाला नोटिस इग्नू की ओर से जारी किया जा रहा है, जिस नोटिस के वजह से ही काफ़ी स्टूडेंट कंफ्यूज भी हो गए। और रीज़न ये भी है कि कई सारे स्टूडेंट ना ही नोटिफिकेशन को चेक करते हैं, ना ही वीडियोस के माध्यम से जो इन्फॉर्मेशन उनको प्रोवाइड की जाती है वो देखते हैं। तो आप सभी लोगों को भी थोड़ा अवेयर रहना पड़ेगा। या तो आप लोग जो नोटिस इग्नू की ओर से आ रहे हैं उसे आप रीड कर लो, अगर रीड नहीं कर पा रहे हो तो हमारी वीडियोस को देख लो, आप सभी को इसमें कंप्लीट इन्फॉर्मेशन मिल जाती है। तो खैर, ये तो रहा जून 2021 के टर्म एंड एग्जाम का नोटिस जो कि ऑनलाइन प्रोग्राम के स्टूडेंट्स के लिए था, जो मैंने क्लियर आउट कर दिया। अब मेन मुद्दे पे आते हैं कि जून 2022 के टर्म एंड एग्जाम के विषय में क्या जानकारी है। अब देखिए, पहले मैं बात कर लेता हूँ एग्जाम फॉर्म की, क्योंकि ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। जैसे कि अभी हम देख पा रहे हैं कि इग्नू के जो एग्जामिनेशन है दिसंबर 2021 वाले, वो अभी कंडक्ट किए जा रहे हैं एज पर दी नोटिफिकेशन। अब जब नोटिफिकेशन इग्नू की ओर से जारी हुआ तो कई सारे पॉइंट निकल के आए। ये आप सभी की स्क्रीन पे है 10 फरवरी 2022 का नोटिफिकेशन, जिसके तहत दिसंबर 2021 वाले टर्म एंड एग्जाम अभी फिलहाल मार्च एंड अप्रैल में कंडक्ट किए जा रहे हैं। अब यहाँ से एक पॉइंट निकल के आया कि भाई जब दिसंबर 2021 के टर्म एंड एग्जाम इतने पोस्टपोन हो रहे हैं तो जून 2022 वाले एग्ज़ाम भी पोस्टपोन होंगे। हाँ, कायदे से ऐसा देखने को मिलेगा क्योंकि इम्पैक्ट आने वाले टर्म एग्ज़ाम पे होगा ही। उसका एक रीज़न ये भी है कि इग्नू को यहाँ पे असाइनमेंट्स के लिए लास्ट डेट एक्सटेंड करनी पड़ेगी। काफ़ी ज़्यादा रीज़न ये बनेगा क्योंकि जो स्टूडेंट जून 2022 में अपने फाइनल ईयर के लिए दें एग्ज़ाम देंगे उनके लिए प्रॉब्लम बनेगी। इस वजह से इग्नू को डेट्स एक्सटेंड करनी होगी, क्योंकि इग्नू ने पूरे तरीके से स्टूडेंट्स के लगभग एक साल टोटली लॉस किया है, जो कि इम्पैक्ट देखने को मिल रहा है स्टूडेंट्स के ऊपर। सो खैर, एग्जामिनेशन की जहाँ तक बात है वो उसमें थोड़ा बहुत डिले देखने को मिलेगा, लेकिन लगभग आपके एग्ज़ाम जून से ही कंसीडर करके मान रहे हैं, क्योंकि अभी के लिए कोई गाइडलाइंस नहीं है इग्नू की ओर से कि एग्जैक्ट डेट क्या रहेगी। लेकिन जो जनरल डेट्स रहती हैं इग्नू के एग्ज़ाम्स की वो है एक जून से आपके एग्ज़ाम स्टार्ट हो जाते हैं, जो कि लगभग वन मंथ तक चलते हैं। उसके बाद में आपके लगभग जुलाई के फर्स्ट वीक में आपके ओवर हो जाते हैं एग्जामिनेशन। इसके बाद में डियर एग्जामिनेशन फॉर्म को लेकर काफ़ी स्टूडेंट के सवाल हैं कि एग्ज़ाम फॉर्म अभी तक नहीं आया, इसका रीज़न क्या है। और जब भी हम चेक करें तो दिसंबर 2021 वाला एग्जामिनेशन फॉर्म है जिसकी लास्ट डेट ऑलरेडी ओवर हो चुकी है। तो एग्ज़ाम फॉर्म जून 2022 के टर्म एग्ज़ाम के लिए कब रिलीज़ होगा, कब फिल करेंगे और कब एग्ज़ाम होंगे। देखिए, जहाँ तक बात है एग्जामिनेशन फॉर्म की, आप सभी को बता दें एग्ज़ाम फॉर्म इस बार काफ़ी डिले हुए। लास्ट जो जून 2021 के टर्म एग्ज़ाम थे उसका फॉर्म पंद्रह मार्च सॉरी पंद्रह मई के समथिंग आया था, जो कि वन वीक का फिर अंतराल पड़ा था, सेवनटीन मई को वहाँ पे कंफर्म हो गया था। तो अभी जो कंसीडर करके चला जा रहा है एक्सपेक्टेड जो कि प्रीवियस आउटकम रहा उसके तहत आप सभी का जो एग्जामिनेशन फॉर्म है मिड मई में आपको देखने को मिल जाएगा। जैसे कि आपको पता है दिसंबर 2021 के टर्म एग्जाम का भी एग्जाम फॉर्म काफ़ी डिले था, सेवनटीन नवंबर को आया। ऐसे ही जून 2021 वाले टर्म एग्जाम का मई में देखने को मिला। इस बार भी आपका जून 2022 के टर्म एग्जाम का जो एग्जामिनेशन फॉर्म है वो मई में आपको देखने को मिल जाएगा। उससे पहले आने के थोड़े कम चांसेस नज़र आ रहे हैं। उसका रीज़न ये है ऑनगोइंग एग्जाम जो कि दिसंबर 2021 वाले अभी चल रहे हैं, क्योंकि इसका एक इम्पैक्ट ये भी होता है कि जो स्टूडेंट बैकलॉग आ जाती है उनको पहले तो ये क्लियर कट होता है कि आप लोग, अगर आपको लगता है कि आपकी बैकलॉग है और आपके चांसेस नहीं है तो आप एग्ज़ाम फॉर्म फिल कर दें। उसमें एक ऑप्शन बाद में मिलता है कि आप एग्ज़ाम में अपेयर ना करें अगर आपका कंप्लीट हो जाता है तो। तो ये तो रही एग्ज़ाम फॉर्म के विषय में बात जो कि हमने आपको क्लियर आउट किया कि मिड मई में आप सभी को देखने को मिल जाएगा। वहीं जो स्टूडेंट प्रमोशन की बात लेके बैठे हुए हैं कि जून 2022 के टर्म एग्ज़ाम में प्रमोशन मिलेगा, इसके ना के बराबर चांसेस हैं। अब प्रमोशन की बात बिल्कुल नहीं लगती कि इग्नू की ओर से देखने को मिलेगा।
और ऐसे स्टूडेंट जिनको ऑलरेडी प्रमोशन मिल चुका है, जिनको जुलाई 2020 सेशन वाले जिनके जून 2021 में फर्स्ट ईयर के एग्ज़ाम होने थे उनको प्रमोशन मिला था, तो बिल्कुल भी आप मत सोचो कि आपको दोबारा से प्रमोशन मिलेगा। इग्नू ने अभी तक दोबारा से किसी को भी प्रमोट नहीं किया है। इनफैक्ट जुलाई 2019 बैच जिनका ऑलरेडी फर्स्ट ईयर में प्रमोशन मिला उनको सेकंड ईयर का ओवरऑल वन ईयर लॉस कर दिया, लेकिन प्रमोशन ऑफर नहीं दिया। सो आप लोग अपनी तैयारी अच्छे से रखें, आपके एग्जाम सेकंड ईयर के जून 2022 में डेफिनेटली होंगे, तो आप लोग तैयारी करें, उसमें आपको प्रमोशन नहीं मिलने वाला। और जहाँ तक बात है मोड ऑफ एग्जामिनेशन की, उस पर भी हम बात कर लेते हैं। देखिए अभी जो ऑनगोइंग एग्जाम चल रहे हैं, आप सभी को बता दें इग्नू ने क्लियर आउट किया था इस नोटिफिकेशन के तहत कि आपके जो एग्ज़ाम होंगे वो आपके ऑफलाइन मोड पर ही होंगे, और जैसा कि अभी कंडक्ट भी किए जा रहे हैं, आप सभी को पता है एग्जामिनेशन ऑनगोइंग है। आप सभी की इसकी डेट शीट यहाँ पर आप सभी को मिल जाएगी, जो कि दिसंबर 2021 वाले हैं, वो एग्जामिनेशन आपके ऑफलाइन मोड पर कंडक्ट किए जा रहे हैं। इससे पहले भी इग्नू ने हर बार एग्जामिनेशन ऑफलाइन मोड पर ही लिए हैं, तो ऑफलाइन ही एग्ज़ाम होंगे, ऑनलाइन होने की बिल्कुल भी संभावना नहीं है, क्योंकि कोविड के दौरान नहीं लिए तो अब क्या ही लेंगे, बिकॉज अब तो सेंटर्स भी ओपन हुए जा रहे हैं। सो, इस वीडियो में हमने बात की आपके जून 2022 के टर्म एग्ज़ाम के विषय में। एक बार फिर से हाईलाइटेड पॉइंट में आप सभी को क्लियर आउट कर दे रहा हूँ। हमने बात की एग्जामिनेशन फॉर्म के विषय में, जो एग्ज़ाम फॉर्म है आपका मिड मई में देखने को मिल जाएगा। एग्जामिनेशन की जो जनरल डेट्स रहेंगी वो आपकी जून में स्टार्ट होने की चांसेस हैं, लेकिन इस बार थोड़ा डिले देखने को मिल सकता है, उसका रीज़न ऑनगोइंग एग्ज़ाम है। वहीं जहाँ तक बात है असाइनमेंट्स की लास्ट डेट की, वो भी आपको फर्दर एक्सटेंड होती हुई नजर आएगी, जो कि अभी 15 अप्रैल 2022 है। इसके अलावा हमने बात की यहाँ पर एग्जामिनेशन मोड के बारे में, जो कि ऑफलाइन रहेगा। साथ ही हमने बात की प्रमोशन के संदर्भ में, तो प्रमोशन दोबारा से किसी स्टूडेंट को नहीं मिलेगा, एक बार ही प्रमोशन ऑफर अभी तक किया गया है। सो आप लोग अपनी तैयारी अच्छे से करते रहें, जो भी न्यू स्टूडेंट भी हैं वो भी, बिकॉज इस बार प्रमोशन के चांसेस नहीं है, तो आप लोग अपनी तैयारी को बेहतर ढंग से करें, अपने एग्ज़ाम्स के लिए अच्छे से पढ़ें और ताकि आपका एग्ज़ाम अच्छे से निकल जाए। आई होप कि आपको यहाँ से सारे ही पॉइंट जून 2022 के टर्म एग्ज़ाम के विषय में क्लियर आउट हो गए होंगे। बाकी अगर आप जुलाई 2019 बैच के स्टूडेंट हैं तो आप इस वीडियो को देख सकते हैं, इसमें मैंने कंप्लीट इन्फॉर्मेशन शेयर की है। इसके अलावा अगर आपका जुलाई 2020 सेशन है जिनको फर्स्ट ईयर में प्रमोशन मिला था 28 अक्टूबर के नोटिस के बाद में, तो आप लोग इस वीडियो को देख सकते हैं, इसमें कंप्लीट इन्फॉर्मेशन शेयर की है मैंने first year, second year and third year के विषय में। जून 2022 के एग्ज़ाम के लिए असाइनमेंट के विषय में कंप्लीट इन्फॉर्मेशन वाली वीडियो ये है, इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूंगा, जरूर से चेकआउट करना। आई होप कि आपको सारे ही पॉइंट क्लियर आउट हो गए हो। ये वीडियो अगर आपको पसंद आई है तो इस वीडियो को लाइक कर दें, शेयर कर दें सभी स्टूडेंट के साथ में। साथ ही चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर से सब्सक्राइब करें। कोई भी क्वेरी या सजेशन है तो कमेंट बॉक्स में जरूर से मेंशन करें। इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं एक और वीडियो में, तब तक ले जय हिंद, जय भारत, बाय दोस्तों।